तो आज स्टूडेंट हम पढ़ेंगे ड्रॉबैक ऑफ रदरफोर्ड मॉडल। तो जो हमने पहले रदरफोर्ड मॉडल पढ़ा, जिसमें हमने पढ़ा था कि स्कैटरिंग ऑफ अल्फा पार्टिकल्स, और ड्रॉबैक ने हमें एक मॉडल दिया। उस मॉडल के जो अकॉर्डिंग क्या था कि जो न्यूक्लियस है हमारा, इसमें पॉजिटिव चार्ज होता है, या फिर हम कह सकते हैं कि जो हमारा एटम का जितना भी मास है वो कहाँ एक जगह कॉन्सेंट्रेट होता है, उसके सेंटर में होता है, और जो उसको बोलते हैं न्यूक्लियस। और वो न्यूक्लियस के अंदर क्या होता है, वो उसमें होता है मतलब मोस्टली चार्ज होता है पॉजिटिव और न्यूट्रल होता है, ठीक है। और न्यूट्रॉन भी होता है हमारे हिसाब से, लेकिन अभी हम बात कर रहे हैं ओनली नेगेटिव चार्ज और पॉजिटिव चार्ज की। तो जो न्यूक्लियस के अंदर चार्ज होता है पॉजिटिव चार्ज, और जो इलेक्ट्रॉन है वो उस न्यूक्लियस के अराउंड रिवॉल्व करता है। तो ये हमने जो हमारा प्रीवियस लेक्चर था उसमें हमने इसके बारे में बात की थी। तो आज हम पढ़ने आ रहे हैं कि रदरफोर्ड ने हमें जो मॉडल वो तो दे दिया, ठीक है, लेकिन उस मॉडल में कुछ खामियां थी, ठीक है। उस मॉडल की कुछ खामियां थी जो कि जो मैक्सवेल ने जो अपनी थ्योरी दी और मैक्सवेल एंड लोरेंट्स ने अपनी इलेक्ट्रोमैग्नेटिक थ्योरी दी, उसके अकॉर्डिंग क्या हो गया, उसका जो रदरफोर्ड का जो मॉडल है वो गलत हो गया, उसमें कुछ लिमिटेशंस पाई गई, मतलब उसका ड्रॉबैक आ गया। तो अब हम पढ़ते हैं वो क्या ड्रॉबैक आया, क्या मॉडल था। तो स्टूडेंट हमने पढ़ा है कि अकॉर्डिंग टू रदरफोर्ड मॉडल ये हमारा क्या होता है, न्यूक्लियस होता है एक, इसमें चार्ज होता है पॉजिटिव, काफ़ी ज़्यादा इसमें चार्ज होता है पॉजिटिव, और न्यूट्रॉन होते हैं। तो अभी हम बात करते हैं इसी पॉजिटिव चार्ज की। और आसपास यहाँ पर होते हैं ऑर्बिटल, इसके आसपास ऑर्बिटल होते हैं, ठीक है स्टूडेंट। इसके आसपास क्या होते हैं, ऑर्बिटल होते हैं। इस ऑर्बिटल में क्या होता है स्टूडेंट, थोड़ा ये स्ट्रक्चर सही तरह नहीं बना। इस ऑर्बिटल में क्या होते हैं कि इलेक्ट्रॉन जो होते हैं हमारे, ये क्या है हमारे इलेक्ट्रॉन। मैं आपको एक बार इसको लेबल भी कर देता हूँ कि आपको समझ आए। कुछ कुछ ऐसे इलेक्ट्रॉन होते हैं इसमें रिवॉल्व करते हैं, ठीक है। इसमें क्या होते हैं इलेक्ट्रॉन, इसको हम क्या बोलते हैं एक्चुअली इलेक्ट्रॉन। और ये क्या है हमारा प्रोटॉन या पॉजिटिव चार्ज हम कह सकते हैं प्रोटॉन। इसको जो ये चार्ज अंदर प्रोटॉन है, लेकिन जो ये पार्ट को क्या बोलते हैं, जो ये सर्कल है इसको बोलते हैं न्यूक्लियस, और जिसमें इलेक्ट्रॉन रिवॉल्व करता है जिस पाथ में, उसको क्या बोलते हैं, ऑर्बिट। ठीक है स्टूडेंट, यहाँ तक तो आपको समझ आ गया। <coughs> तो जो हमारी इलेक्ट्रोमैग्नेटिक थ्योरी है, जो मैक्सवेल और लोरेंट्स की इलेक्ट्रोमैग्नेटिक थ्योरी है, उसके अकॉर्डिंग क्या होता है कि कोई अगर चार्ज पार्टिकल होता है वो एक्सेलरेट करता है, ठीक है, कोई अगर चार्ज पार्टिकल है वो एक्सेलरेट करता है तो क्या होता है, वो कॉन्टिन्यूसली एनर्जी रिलीज करता है, रेडिएशन रिलीज करता है, और उस एनर्जी को क्या बोलते हैं, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव। और जब वो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव रिलीज करता है तो उसकी जो एनर्जी होती है उस चार्ज पार्टिकल्स की, वो कॉन्टिन्यूसली डिक्रीज होती रहती है। तो यहाँ पढ़ते हैं कि उस थ्योरी का जो मैक्सवेल ने दी और लोरेंज ने दी, उसका इस रदरफोर्ड मॉडल से क्या रिलेशन है। तो इसके बारे में हम पढ़ते हैं स्टूडेंट। जैसे कि अब मैं बनाता हूँ कि ये तो मैंने बना दिया रदरफोर्ड मॉडल, अब देखते हैं इसकी क्या लिमिटेशन है। तो एक और मैं डायग्राम बनाऊंगा, जैसे कि ये न्यूक्लियस है हमारा, इसमें सेम जैसे यहाँ था पॉजिटिव चार्ज है, ठीक है। मैं थोड़ा सा इसको साफ तरीके से बनाता हूँ, फिर भी मेरी ड्राइंग इतनी अच्छी नहीं, बट कोशिश करूँगा मैं, ठीक है। इसमें क्या होता है, जैसे इलेक्ट्रॉन है, ये ऑर्बिटल है, इलेक्ट्रॉन इसमें ये क्या ऑर्बिट है, ये पाथ है, मतलब एक्चुअली जो इसमें इलेक्ट्रॉन रिवॉल्व कर रहा है, इलेक्ट्रॉन गोल गोल रिवॉल्व करता है, इसमें सर्कुलर शेप में रिवॉल्व करता है। देखो अब इसको मैं आपको बताता हूँ ये मैंने क्या डायग्राम बनाया। तो इसमें एक इलेक्ट्रॉन की बात करते हैं, हम ज़्यादा ना लेते हुए एक इलेक्ट्रॉन की बात करते हैं सिर्फ, ठीक है स्टूडेंट। <coughs> तो जो हमारी मतलब अब पहले लिख लेते हैं कि जो मैक्सवेल और लोरेंस की मैग्नेटिक थ्योरी थी उसके अकॉर्डिंग इसको हम कैसे एक्सप्लेन करेंगे। यहाँ लिख लेते हैं अकॉर्डिंग टू मैक्सवेल थ्योरी। तो स्टूडेंट जो ये मैक्सवेल की थ्योरी थी, इससे हमने क्या चला पता है कि the accelerated charge particles released energy continuously and therefore the energy of charge particles decreases. तो इस मैक्सवेल की थ्योरी ने ये बताया कि जो एक चार्ज पार्टिकल है जिसके ऊपर कोई चार्ज है, जैसे कि यहाँ पर क्या था, इलेक्ट्रॉन है, अगर वो एक्सेलरेट कर रहा है तो वो क्या करता है कि लगातार जो एनर्जी है रिलीज करता है अपने से, अपने खुद से, उसके अंदर से एनर्जी रिलीज होती है बाहर बाहर एटमॉस्फेयर में। And therefore the energy of the charge particle decrease, जिसकी वजह से क्या होता है कि वो एनर्जी रिलीज कर रहा है तो जाहिर सी बात है उसके अंदर एनर्जी की कमी हो जाएगी। तो यहाँ पर वही हुआ कि एनर्जी रिलीज कर रहा है, उसकी एनर्जी की कमी होगी। जैसे कि तुम लोग हो या कोई पर्सन है या आप, हम खुद मान लेते हैं अपने आप को, हम स्टूडेंट जैसे हैं कि एक्चुअली जो स्टूडेंट होते हैं वो लगातार बहुत पढ़ते हैं, लगातार पढ़ते हैं, रात दिन पढ़ते हैं, दिन में 12-12 13 घंटे पढ़ते हैं। तो क्या होता है, एक टाइम होता है जो रात का होता है, तो कई बच्चे तो रात को भी लेट नाइट स्टडी करते हैं, लेकिन एक टाइम होता है कि हमें थोड़ी थकान महसूस होती है। सुबह उठते हैं बहुत फ्रेश होते हैं हम, या सुबह हम जल्दी उठ जाते हैं 4-5 बजे, बहुत फ्रेश होते हैं, आराम से पढ़ते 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 क्या होता है कि शाम आते आते तक 8-9 बजे तक हमें थोड़ा सा थकान हो जाती है कि हमारी, इसमें क्या हुआ कि हमारी सुबह जो एनर्जी थी वो फुल थी, ठीक है, वो क्या हुआ, एनर्जी हम यूज़ कर रहे हैं, उसको पढ़ रहे हैं, पढ़ने में अपनी एनर्जी यूज़ कर रहे हैं, वो डिक्रीज़ हो गई, ख़त्म हो गई, एक्चुअली थोड़ी बहुत होती तो कम हो गई। तो हमें क्या आलकस सा लगता है, हम काम करने में क्या करते हैं कि नहीं यार छोड़ो अब सो जाते हैं, टीवी देख लेते हैं, कुछ और मोबाइल में गेम खेल लेते हैं। तो ऐसी चीज़ है, ऐसी इलेक्ट्रॉन है कि ये अगर लगातार चलेगा, एक्सेलरेट करेगा, तो इससे क्या होगा कि वो अपनी एनर्जी रिलीज करेगा। जो एनर्जी रिलीज करेगा तो क्या होगा, उसकी जो एनर्जी है वो होली होली डिक्रीज होती रहेगी। अब पहली बात इसमें क्या हुआ, according to Maxwell theory the accelerated charge particle. अब ये है एक्सेलरेटेड, तो एक्सेलरेटेड का मतलब क्या होता है, एक्सेलरेशन। और एक्सेलरेशन क्या होता है, हमें पता है कि जो हमारा एक्सेलरेशन होता है वो होता है वेलोसिटी अपॉन टाइम। मतलब जो हमारी वेलोसिटी है किसी पार्टिकल की वो चेंज हो रही है विद रिस्पेक्ट टू टाइम। जैसे कि वेलोसिटी पहले क्या होता है, वेलोसिटी समझो, आपको पता ही होगा, मैं लिख देता हूँ velocity equal to displacement upon time, displacement upon time मतलब वो कितना पार्टिकल उसमें डिस्प्लेसमेंट हो रही है, वो कितना डिस्प्लेस कर रहा है अपनी ओरिजिनल पोजीशन से विद रिस्पेक्ट टू टाइम, कितने टाइम में, ठीक है। और अगर हम एक्सेलरेशन की बात करें तो वो क्या होता है स्टूडेंट हमारा, velocity upon time, velocity upon time. तो इसका मतलब ये कि हमारी जो वेलोसिटी है वो कितने स्पीड से, या हम स्पीड तो एक्चुअली स्केल क्वांटिटी, तो वो वेलोसिटी हमारी चेंज हो रही है विद रिस्पेक्ट टू टाइम, ठीक है। तो हमने ये देखना है। अब जैसे ये चार्ज पार्टिकल है, ये जो इसमें ये एक स्पीड से जो चल रहा है, अगर मैं आपको इजी लैंग्वेज समझाऊं, वेलोसिटी स्पीड नहीं, एक स्पीड ही होती है लेकिन उसका एक डायरेक्शन होता है, क्योंकि वेक्टर कंपोनेंट है वेलोसिटी। जिस स्पीड से ये चार्ज पार्टिकल चल, मतलब इसमें ऑर्बिट में जो ये घूम रहा है गोल गोल या चल रहा है हम कह सकते हैं, या मूव कर रहा है, तो ये क्या होता है, अगर मैं एक एग्जांपल मान के चलूं कि यहाँ से लेके अगर यहाँ तक इसकी जो स्पीड है अगर वो कितनी है, 5 मीटर पर सेकंड। अगर ये 5 मीटर की स्पीड यहाँ रखता है तो ये क्या होता है, इस पॉइंट के बाद इसकी जो स्पीड है वो चेंज होती है, वो हो जाती है 4 मीटर पर सेकंड। मतलब इसकी स्पीड चेंज हो रही है लगातार। मतलब ये नहीं है कि एक ही स्पीड से ये ऑर्बिट में रिवॉल्व करता रहेगा, इसकी स्पीड मतलब बीच बीच में चेंज होती रहेगी। तो इसका मतलब क्या हुआ, इसकी जो वेलोसिटी है एक्चुअली वो चेंज हो रही है। और मैं यहाँ स्पीड आपके लिए इसलिए यूज़ कर रहा हूँ क्योंकि एक्चुअली जो स्पीड है वो हम समझते हैं कि स्पीड क्या है। वेलोसिटी अगर कई स्टूडेंट नहीं समझते होंगे तो मैं समझा रहा हूँ उनको कि एक वेलोसिटी एक स्पीड ही होती है, लेकिन वो क्या होती है, स्पीड क्या हमारी स्केलर क्वांटिटी है, उसमें डायरेक्शंस नहीं होती, और वेलोसिटी में क्या होता है, डायरेक्शन होती है, एक वेक्टर क्वांटिटी है। तो ये क्या है, वो जो उसकी वेलोसिटी है वो चेंज हो रही है, ये नहीं कि सेम वेलोसिटी से या हम कह सकते हैं कि सेम स्पीड से वो इसमें रिवॉल्व कर रहा है, उसकी जैसे थोड़ी दूर जाके उसकी वेलोसिटी चेंज होगी। जैसे कि आप लोग हो, आप एक स्टार्टिंग पॉइंट से अगर आप रेस लगाते हो या फिर आप जॉगिंग करते हो या रनिंग करते हो तो आप पहले तो काफ़ी तेज भागते हो, या आपने खुद देखा होगा, या फिर आप उसकी स्पैन लो कि आप जब वो मतलब रनिंग करते हो तो आप शुरुआत में बड़ी एनर्जी के साथ भागते हो, बड़ी तेज भागते हो, हाँ पूरे शेर की जो है चीते की तरह भागते हो। बट क्या होता है थोड़ी देर बाद हम थक जाते हैं, हमारी स्पीड कम हो जाती है ना, होती है ना कम। तो उसके क्या है कि हमारी स्पीड चेंज होगी। एक्चुअली हम अगर देखा जाए तो यहाँ पर इलेक्ट्रॉन की वेलोसिटी ऐसी चेंज होती है कि और हम थोड़ा थक जाते हैं, तो यहाँ भी इलेक्ट्रॉन क्या होता है, थक गया। तो ऐसे जब जाता है ये थकता है बढ़ता है, ठीक है। तो इसमें क्या होता है कि ये अपनी एनर्जी रिलीज करता है, और वो जो अपनी एनर्जी रिलीज क्यों करता है वो किया गया, प्रूव किया है। वो किसने प्रूव किया है, वो मैक्सवेल ने प्रूव किया है कि अगर कोई चार्ज पार्टिकल की जिसको ऊपर चार्ज है, चार्ज पार्टिकल, ठीक है, चार्ज पार्टिकल ओनली करेगा, ये नहीं कि ओनली अब विदाउट चार्ज पार्टिकल को अगर आप मूव करा रहे हो तो उसमें से निकलेंगी एनर्जी। चार्ज पार्टिकल जैसे कि proton, electron, alpha particle, beta particle, ठीक है। तो चार्ज पार्टिकल, ये नहीं आप गामा पार्टिकल लेके करो, कोई चार्ज नहीं होता गामा पार्टिकल में, तो कोई चार्ज पार्टिकल, ठीक है ना। तो अकॉर्डिंग टू मैक्सवेल थ्योरी कि अगर कोई चार्ज पार्टिकल अगर मूव करता है इस ऑर्बिट में तो वो अपनी एनर्जी रिलीज करेगा, और जब अपनी एनर्जी रिलीज करेगा तो क्या होगा स्टूडेंट कि उसकी जो एनर्जी है वो घटती जाएगी। और जब वो एनर्जी घटती जाएगी, देखो आप अगर ऐसे ही मूव करेगा मूव करेगा मूव करेगा, तो पहले जो हमारा ऑर्बिट था वो देखो उसका साइज कितना बड़ा था, काफ़ी बड़ा था ना, ये जो बाहर मैंने डॉटेड लाइन लगाई इसके बराबर साइज था उसका ऑर्बिट का। लेकिन होली होली अगर वो जा रहा है अपनी मूव का, मतलब वो मूव कर रहा है, वो एक्सलेट कर रहा है, और होली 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 जा जाके क्या होगा, कुछ देर बाद उसका जो ऑर्बिट का साइज है इलेक्ट्रॉन कहीं जाके यहाँ पर आ जाएगा मान लो, ठीक है। अब क्या हुआ, ऑर्बिट का साइज वो इतना ही रह गया, ठीक है। ये देखो ये बहुत डिस्टेंस कम रह गया न्यूक्लियस के बीच में, और कुछ समय ऐसा होगा कि वो यहाँ पहुंच जाएगा और आफ्टर सम टाइम क्या हो जाएगा कि वो इसके जो न्यूक्लियस है उसमें मर्ज कर जाएगा। हम कह सकते हैं कि उसमें फॉल कर जाएगा, उसमें गिर जाएगा, जो कि नहीं होता एक्चुअली, ठीक है। वरना जो एटम है अगर वो गिर जाए न्यूक्लियस में तो क्या हो जाएगा कि एटम अनस्टेबल हो जाएगा, ठीक है। मतलब कोई चीज एग्जिस्ट नहीं करेगी। जैसे कि हमारे पास जो हाथ में हमारे पेन है या हमारी जो ये पेज है, इस सब में एटम है। अगर ये चीज होती कि इलेक्ट्रॉन न्यूक्लियस में गिर जाता, मर्ज कर जाता, तो क्या होता स्टूडेंट कि कोई भी चीज एग्जिस्ट नहीं करती, कोई भी चीज जो हम देखते हैं अपने आसपास वो कुछ भी चीज ना होती, ठीक है, क्योंकि कोई चीज अनस्टेबल होती, ठीक है। जो हमारे हाथ में पेन है ये पेन भी ना होता एक्चुअली हमारे पास, जो ये पेज है ये पेज भी ना होता, जो आप मतलब जिसके थ्रू देख रहे हैं इस वीडियो को, मेरी वीडियो को, जो कह सकते हैं लैपटॉप है या फिर कोई भी कंप्यूटर वगैरह है या फिर कोई भी एंड्रॉयड मोबाइल वगैरह वगैरह कुछ भी है जो जिसके थ्रू आप इस डिवाइस के थ्रू मेरी वीडियो को देख रहे हो, तो वो भी ना होता, ठीक है ना स्टूडेंट। तो आप समझ सकते हो कि ये चीज़ गलत है, जो मतलब ये चीज़ गलत है कि जो इलेक्ट्रॉन इसमें फॉल कर जाएगा। तो क्या रदरफोर्ड ने ये मतलब उसने ये तो बता दिया कि इलेक्ट्रॉन अपना रिवॉल्व कर रहा है, बट उसने ये नहीं बताया कि इलेक्ट्रॉन एक चार्ज पार्टिकल है, ठीक है। और वो जब रिवॉल्व करता है तो वो एक्सलरेट करता है, तो वो उसकी एनर्जी रिलीज होती है, और जब एनर्जी रिलीज होती है तो वो गिरता क्यों नहीं इसके अंदर, ठीक है। एक्चुअली नहीं गिरता, क्योंकि अगर गिर जाता तो कोई चीज़ एग्जिस्ट नहीं करती, तो नहीं गिरता एक्चुअली, ठीक है। एक्चुअल में वो नहीं गिरता, लेकिन हम कहते हैं कि अकॉर्डिंग टू this theory वो गिर सकता है, लेकिन क्यों नहीं गिरता, तो ये चीज बताई नहीं, क्यों नहीं गिरता न्यूक्लियस में, क्यों नहीं मर्ज करता विद न्यूक्लियस इलेक्ट्रॉन। तो ये चीज जो रदरफोर्ड ने हमें नहीं बताई, रदरफोर्ड ने ये चीज नहीं बताई कि इलेक्ट्रॉन है रिवॉल्व तो कर रहा है ऑर्बिट में, बट गिर क्यों नहीं रहा है, लेकिन असलियत में नहीं गिरता वो, मतलब जो न्यूक्लियस में, बट ये गिर क्यों नहीं रहा, तो रदरफोर्ड ने हमें ये बात नहीं बताई, ठीक है। मैं बार बार ये शब्द कह रहा हूं तो आप इसको ध्यान समझना। अब इसलिए ये होता है कि इसके बीच में कुछ फोर्सेस होती हैं, ये क्यों नहीं गिरता, मैं आपको बता दूं कि इसके बीच में ये फोर्सेस होती हैं, लेकिन अभी तो आपको वो पॉइंट इस रदरफोर्ड में नहीं है, मतलब जो ड्रॉबैक में नहीं है, तो लेकिन मैं आपको बता दूं वो क्यों नहीं गिरता। वो इसलिए नहीं गिरता कि जैसे कि इन इलेक्ट्रॉन और जो ये अपना प्रोटॉन है या न्यूक्लियस है, इसके बीच में एक फोर्स होती है, ठीक है स्टूडेंट। तो फोर्स के कारण वो नहीं गिरता। वो फोर्स कैसी होती है तो आपको मैं बताऊं कि जैसे ये हमारा जो हमारा कोई भी प्लेनेट है या फिर हम मान लो कि हमारा जो अर्थ है जहां हम धरती पे रह रहे हैं, वो भी एक सूरज के तो आसपास वो चक्कर लगाती है, ठीक है, सूरज के आसपास चक्कर लगाती है, लेकिन वो सूरज के आसपास घूम तो रही है, रिवॉल्व तो कर रही है, बट वो सूरज के साथ कहते हैं कि क्यों नहीं मर्ज करती, ठीक है। तो वैसे ही हमारा क्या है, इलेक्ट्रॉन है, वो इलेक्ट्रॉन है वो न्यूक्लियस साथ मर्ज नहीं करता। और जो प्लेनेट है जैसे कि हमारा अर्थ है, वो सूरज के साथ इसलिए नहीं मर्ज करता या वो सूरज के साथ इसलिए नहीं टकराता क्योंकि उन दोनों के बीच में जो सन है और हमारा जो अर्थ है उसके बीच में एक फोर्स होता है, जो हमने पढ़ा था ग्रेविटेशनल फोर्स होता है, ठीक है ना, ग्रेविटेशनल फोर्स होता है। उसकी वजह से जो हमारा अर्थ है वो घूमता तो रहता है जो सन के आसपास, बट वो सन के साथ कोलाइड नहीं करता, ठीक है। तो यहाँ पर भी वही थ्योरी लगेगी कि इन दोनों के बीच में एक फोर्स होता है, लेकिन अभी हम उस फोर्स की बात नहीं करेंगे। तो क्या देख, तो इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स होता है जो आपने पढ़ा है अब, लेकिन एक बात को ठीक है, तो आप कहते हैं कि इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स होता है बीच में इसके, और ज़्यादा कोई बात नहीं करनी हमने। तो यहाँ लिख सकते हैं ये तो एक फर्स्ट जो हमारा ड्रॉबैक हो गया, ठीक है, फर्स्ट हमारा ड्रॉबैक कंप्लीट हुआ। और जो सेकंड ड्रॉबैक है स्टूडेंट वो क्या है कि it does not gives information, it does not give information about, या फिर कह सकते हैं और it doesn't, या फिर कहते हैं it doesn't explain the hydrogen line spectrum, या हाइड्रोजन स्पेक्ट्रम कह सकते हैं, ओनली हाइड्रोजन लाइन स्पेक्ट्रम या फिर हाइड्रोजन स्पेक्ट्रम, हाइड्रोजन स्पेक्ट्रम। ठीक है स्टूडेंट, तो ये जो उसका सेकंड जो उसका ड्रॉबैक है कि वो हाइड्रोजन स्पेक्ट्रम को एक्सप्लेन नहीं कर पाया या फिर हाइड्रोजन लाइन स्पेक्ट्रम को एक्सप्लेन नहीं कर पाया। तो इसके बारे फर्स्ट तो हमने देख लिया कि क्या था कि according to Maxwell theory the accelerated charge particles released energy continuously and therefore the energy of the charge particle decrease. And Rutherford ने इसके बारे हमें कोई भी इंफॉर्मेशन नहीं दी कि वो क्यों नहीं गिरता, ठीक है स्टूडेंट। और जो सेकंड पॉइंट है वो क्या है कि it does not gives information about और do not explain the hydrogen line spectrum, hydrogen spectrum. ठीक है स्टूडेंट, तो जो फर्स्ट पॉइंट आप लिख सकते हो ऐसे कि according to electromagnetic theory given by Maxwell and Lorentz, the accelerated charge particle released energy continuously, and this type of energy is called electromagnetic wave. And in an atom, when electrons revolve around the nucleus, it accelerated in the orbit and lose energy continuously, and therefore the radius of the orbit is decreased and it comes near to the nucleus and merge with the positive charge in the nucleus, and it is impossible because due to this the atom becomes unstable. It is a drawback of Rutherford atomic model. ठीक है स्टूडेंट, तो ये हमारे दो जो ड्रॉबैक थे वो हो चुके, और मुझे आस है कि I hope आपको ये अच्छी तरह समझ आया होगा। अगर ये आपको वीडियो अच्छी तरह ना भी समझ आए, कोई पॉइंट रह गया, तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हो, या फिर मैं डिस्क्रिप्शन में अपनी ईमेल आईडी दूंगा, आप मुझे ईमेल भी कर सकते हो। और स्टूडेंट अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो please like, share and subscribe my channel, and इस वीडियो को ज़्यादा ज़्यादा शेयर करो। ठीक है स्टूडेंट, अपने जितने भी फ्रेंड्स हैं, कॉलेज फ्रेंड वगैरह, सबसे शेयर करो। और मैं आपके लिए ऐसे ही वीडियो अच्छी अच्छी बनाता रहूँगा। फिर मिलते हैं student, good bye, have a nice day.